So guys, हम सब लोग को petrol और diesel engine के बार में तो पता ही है मगर आज के time में petrol और diesel का जो price बढ़ता ही जा रहा है इसी problem को solve करने के लिए एक नया type का engine को introduce किया गया है जिसका नाम है flex engine और हाली में हमारे केंद्रिय सरक पडिवहन मंत्री नितिन गटकरे जी का एक बयान सामने आया है और इसे साब से हमारों जो सरकार है वो भी प्लान कर रहा है कि अभी जो भी नया गारिया मैनुफेक्चर होंगी उसमें ज्याद से ज्यादा flex engine का use किया जाए तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये flex engine आखिर में होता क्या है और इस flex engine का benefits हम लोगों को क्या-क्या मिलने वाला है तो hello guys मैं हूँ नील और आप देख रहें नील's blog तो वीडियो को पूरा देखिएगा बिल्कुल भी skip मत कीजेगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लिजेगा और हमारे वीडियो को जावसे आद लाइक कीजिए शेयर कीजिए तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो guys अभी हम लोग जो भी गाडिया यूज कर रहे हैं उसमें जो इंजिन है उस इंजिन को बोला जाता है इंटर्नल कमबर्शन इंजिन मगर ये जो फ्लेक्स इंजिन है ये भी एक तरह का इंटर्नल कमबर्शन इंजिन ही है मगर इसमें जो डिफ्रेंस है मदलब जो मेन डिफ्रेंस है वो है कि हम लोग यहाँ पे alternate fuel को काम में ले सकते हैं जो primary fuel होगा वो तो petrol होगा मगर जो secondary fuel होगा वो होगा इथन ओयल और इस flex engine को ऐसे design किया गया है या ऐसा कुछ modification इसके अंदर किया गया है ताके आपको better mileage, better performance and better pickup मिल सके और इसी के कारण से बहुत सारे foreign countries में इस technology को काम पे लाके engines produce किया जा रहा है तो guys अभी आप लोग के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि ये इथन ओयल होता क्या है और इसको अगर हम लोग काम में ले या use करे तो इसमें से क्या benefit हम लोग को मिलने वाला है तो मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि ये जो इथन ओयल है ये एक biofuel है इसका जो main ingredient है ये है शुगर के या गन्ना मगर आप सब लोग को पता ही होगा कि जो petrol है ये हम लोग को मिलता है crude oil से ये जो crude oil है ये crude oil हम लोग को बाहर से import करके लाना पड़ता है मगर अगर हम लोग ये इथन ओयल यूज करें तो इथन ओयल जो है वो जैसे कि मैंने बता है कि गन्ने से या सुगर किन से इसको बनाया जाता है तो ये सब जो भी ingredients है इसका ये हम लोग को हमारे देश में ही मिल जाएगा तो इसका फाइदा हम लोग को क्या होगा पेट्रॉल या डीजल के comparison में अगर हम लोग देखेंगे तो इसका जो प्राइज है वो 40-50% कम होने वाला है तो हम लोग को इसको खरीदने के लिए प्राइज भी पेट्रॉल के comparison में कम पे करना पड़ेगा इसका मतलब इसका जो running cost होगा वो बहुत ही कम होगा और एक जो खासियत है इस इथन ओयल का वो है कि ये बहुत हद तक eco-friendly है मतलब पेट्रॉल और डीजल के comparison में ये बहुत ही कम production फैलाएगा जो के हमारा nature के लिए भी बहुत अच्छा है और friends अभी हम लोग जो पेट्रॉल खरीते हैं या पेट्रॉल यूज करते हैं को कितना फायदा होने वाला है so guys finally इस technology को उपर भी बहुत सारे सवाल है कि ये technology जो है वो finally कब आने वाला है और ये जो technology है ये क्या four wheeler में आएगा या two wheeler के अंदर भी आएगा और ये जो flex engine है इसका maintenance कैसा होगा इसका running cost कैसा होगा और हाली में आप लोग को पता है कि ये जो BS6 गाडिया जब आये थे तो market में गाडियों को price कितना बर गया था तो जब ये flex engine आएगा तो ये flex engine को जो भी गाडियों में ये flex engine लगा हुआ होगा उसका price finally कितना होने वाला है और एक बात जो बहुत ही जरूरी है petrol तो हम लोग को easily available हो जाता है मगर ये जो ethanoil होगा ये ethanoil हम लोग को क्या एकदम easily मिल पाएगा और अगर मिल पाएगा तो कहां मिल पाएगा तो ये सब बहुत सारा question इसके उपर अभी भी है तो जब भी हम लोग के पास कोई भी नया update आएगा तो जरूर हमारे वीडियो के माध्यम से हम लोग आप लोग को inform करते रहेंगे तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा comment section में जरूर comment करके बताईए और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसके बार में पता चले और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल का ज़रू सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा हमारे लेटेस वीडियो के अपडेट पाने के लिए तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई